हलो फ्रेंट्स, वेलकम बैक टूब टारीपैंट यूट्व चैनल, आज की इस वीडियो में मैं बताऊंगा कि कम्पीटर में कनेक्टेड वाइफाइड दिभाइस का पास्वेर्ट कैसे पता करें। wi fi device का पासवर्ड पता करने के लिए सबसपद्छ आपके system में wi fi connected होना चाहिए तबि आप वस waipka patsfund पता कर सकते हैं कभी कभी ऐसा होता है कि आपके office में system में wi fi connected होता है या आपके फोल में wi fi connected होता है लेकिन अगर उससे आप अप दूसरे device में यानि की mobile में connect करना चाहते हैं तो आपके पास password नहीं होता है जिसकी कारण आप connect नहीं कर पाते हो लेकिन आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि आसानी से आप password निकाल उतरके और उससे अपने device में connect कर सकते हो बहुत सारे यूजर के कहना था बहुत सारे यूजर यह भी नहीं जानते हैं कि विंडोज 10 में भी हम password निकाल सकते हैं यह वीडियो जिनरली विंडोज जाते हैं control पैनल जाने के लिए विंडोज आर पर इसकिया हमें और control लिखा control लिखने के बाद इंटर किया अब पैनल पैनल ओपेन हो चुका है control पैनल ओपेन हो चुका है सबसे पहले अगर आपका category के type रहे गा ऐसा तो सबसे पहले भी होगा है चेंज करें large icon करने से थोड़ा अलग-अलग option आ जाता है जिससे असानी से आप identify कर सकते हो अब उसके बाद network and sharing center है जिस पर क्लिक करें network and sharing center के बाद लेफ्ट साइड में सबसे उपर देख सकते हैं change adapter setting जिस पर क्लिक करना है आपको और फिर आपको कुछ इस तरह के स्क्रीन सो होंगे अब लेखिए इसमें मेरा वाइफाई ये connected है अब इसका हम पासवर्ट जानना चाहते हैं तो इसके लिए right क्लिक करें और status पर क्लिक करें जो भी वाइफाई connected होगा उसका password सो होगा ये ट्रिक विंडोज 7, 8 और 10 तीनों में वर्क करते हैं थैंक्यू फर वाचिंग इस वीडियो बाई बाई